नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका VUSport preview में। मैं हूं एज ऑलवेज आपका फैंटेसी होस्ट रक्षित और इस वीडियो में हम प्रीव्यू करेंगे Barcelona women versus AS Roma women in the women's Champions League quarter final second leg. So first leg के बारे में बात करेंगे पहले before moving on to the second leg, but before that this video is sponsored by Vision 11। Vision 11 friends एक ऐप है जिसको आप डाउनलोड कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा। So go download Vision 11 now.
Hello sir, how may I help you?
ये Vision 11 की टीम में मैं कैप्टन किसको बनाऊं, धवन को या रोहित को?
सर, मैंने तो रोहित को बनाया है।
इस खेल में वित्तीय जोखिम तत्व हैं और इसकी आदत पड़ सकती है। कृपया जिम्मेदारी से अपने जोखिम पर खेलें।
So friends as promise पहले देखते हैं कि फर्स्ट लेग में क्या हुआ था इन द क्वार्टर फाइनल, जहां पे आप देख सकते हैं कि बार्सिलोना वन नील स्कोर लाइन से जीती थी अगेंस्ट एएस रोमा और सलमा सेलेस्टी ने उनका गोल स्कोर किया। इनकी बहुत ही एक्साइटिंग 18 ईयर ओल्ड विंगर है और असिस्ट दिया पट्रिशिया गुइजारो ने। बट वो एक्चुअली इस मैच का रियल स्टोरी नहीं बनाता है बिकॉज बार्सिलोना ने ये मैच कंप्लीटली डोमिनेट किया था। ये एक्चुअली मैच मैंने देखा था यूट्यूब पे और इसमें उनका मैक्सिमम पोजेशन था, मैक्सिमम शॉट्स थे, मैक्सिमम शॉट्स ऑन टारगेट थे। जो ऑपोजिशन गोलकीपर थी उन्होंने 9 सेव किए थे। अगर ऑपोजिशन गोलकीपर 9 सेव कर रही है, यू कैन इमेजिन कि कितना डोमिनेशन था बार्सिलोना का। They should have easily scored 3-4 goals आराम से। ओशोवाला ने कितनी बिग चांसेस मिस करी मुझे ही पता है। सो आई थिंक ये, अ, रिजल्ट से आपको ये फैक्टर इन नहीं करना चाहिए कि इन दोनों टीम्स के बीच में एक कंपेटिटिव मैच हुआ था। बार्सिलोना ने कंप्लीटली डोमिनेट किया था, AS Roma got completely outplayed. आज का जो मैच होगा कैंप नाउ पे, आई एम एक्सपेक्टिंग कि बार्सिलोना आराम से जीतेगी बाय एटलीस्ट 2 और 3 गोल्स, मे बी मोर। अगर आप ओवरऑल स्टैटिस्टिक्स देखेंगे for this match, you will also see कि बार्सिलोना ने ऑलमोस्ट हर अटैकिंग मैट्रिक में डोमिनेट किया था इस एएस रोमा टीम को। सो फ्रेंड्स ये था इस मैच, लास्ट मैच, जो हुआ था इन दोनों टीम्स के बीच में, उसका प्रीवियस रिजल्ट। अब चल के देखते हैं दोनों टीम्स की क्या है probable combinations, probable formations for this match. पहले बात करते हैं with the home team Barcelona. So यहां पे I would still urge you कि आप मिनिमम 4 अटैकिंग प्लेयर लीजिए, 5 भी ले सकते हैं, because once again I feel कि बार्सिलोना का कोई भी प्लेयर है वो इस मैच में प्लेयर मैच को, अ, गोल स्कोर कर सकती हैं। सो अगर आप बात करें इनकी फ्रंट लाइन में, मोस्ट लाइकली ओशोवाला खेलेंगी। अगर वो खेलती हैं, कितने भी मिनट्स खेलती हैं, उन्हें टीम में जरूर रखिएगा, because even let's say 45 minutes खेलेंगी वो आराम से हैट्रिक स्कोर कर सकती हैं। ये बार्सिलोना की टॉप स्कोरर हैं। फर्स्ट लेग में her performance was not very good in terms of missing big chances, but she was getting big chances to score as well, because उनके अराउंड बहुत ही क्रिएटिव प्लेयर्स हैं जैसे Caroline Graham Hansen and Salma Celeste. Now one of the best performers for Barcelona so far this season is Bonmati, जो इस मैच में फर्स्ट मैच में जो था उनका परफॉर्मेंस बहुत ज्यादा इंप्रेसिव नहीं था। फर्स्ट हाफ में she was good, second half में she was not that good, but overall she is very very good. So उस फर्स्ट लेग से इन बार्सिलोना अटैकर्स को आप बहुत ज्यादा मत जज करना।
I would still say कि अगर आपको चार अटैकिंग प्लेयर चाहिए, पूरी front line and Bonmati is the way to go. But उसके अलावा आई वुड से कि गुजारो ने फर्स्ट लेग में आपने, आपको पता है असिस्ट दिया था, उनके जो ओवरऑल पासिंग नंबर्स हैं they are absolutely insane as well. कोई भी प्लेयर इस मैच में गोल स्कोर कर सकती है। सो आई वुड से कि पिक दीज फोर, अगर आपको पांच पिक करने हैं Guijarro is the one to go for. अगर आप डिफेंस पे चले so you have almost got a player जो एक विंगर की तरह खेलती है और वो है रोल्फो। इनके numbers are absolutely superb this season, so Rolfo definitely is the first pick from defence. Mapi Leon is second. Why? Because ये एक सेंटर बैक है जो कॉर्नर्स और फ्री किक्स लेती है। आपने कितने सेंटर बैक्स ऐसे देखे हैं जो सेट पीसेस लेते हैं अपने क्लब के लिए? Mapi Leon is one of them. So उनके चांस क्रिएशन नंबर्स काफी हाई हैं, उनका असिस्ट पोटेंशियल नंबर काफी हाई है, क्योंकि सेंटर बैक खेलती हैं इस बार्सिलोना टीम के लिए जो डोमिनेट करती है पोजीशन। इनके पासेस कंप्लीटेड ऑल्सो बहुत हाई है, गोल थ्रेट भी इनका काफी अच्छा है। So Mapi Leon is the one जो मैं रेकमेंड करूंगा अलोंग साइड रोल्फो। उसके बाद I think it's very close, Lucy Bronze I would say is the one जो मैं रेकमेंड करूंगा बिकॉज वो थोड़ा और एडवांस एरियाज में ऑपरेट करेंगी। ग्राम हैंसन थोड़ा अंदर टक इन करके खेलती हैं, सो मुझे लगता है कि ब्रॉन्ज इज द वन जो नेचुरल विड्थ प्रोवाइड कर सकती हैं इस बारसा टीम को। ऑल्दो वंस अगेन जैसे पेप गार्डियोला की टीम्स इन्वर्टेड फुल बैक की तरह ऑपरेट करते हैं, let's say someone like Rico Lewis को, वैसे भी बार्सिलोना टीम के लिए ब्रॉन्ज कभी-कभी मिडफील्ड में ड्रॉप करती हैं। उसके बाद आप बात करें आयरीन पैराडेस मेरे लिए एटलीस्ट फोर्थ चॉइस होंगी, बट बहुत पासेस कंप्लीट करेंगे इन दिस मैच। पानियोस गोलकीपर है, I would recommend pick the Roma goalkeeper. चलते हैं अब रोमा की प्रोबेबल लाइनअप देखने फॉर दिस मैच। जैसे मैंने आपको बताया था कि लास्ट मैच में सेजार ने नौ सेव किए थे, सो डेफिनेटली इनको पिक करना। अगर आपको चीकी कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी पंट है वो भी कर सकते हैं, बट एक वार्निंग ये दूंगा इस मैच में काफी गोल खा सकती हैं। अगर आप बात करें इनकी बैक लाइन में, सो एक प्लेयर ने काफी डिसेंट पॉइंट दिए थे, दैट वाज लिनारी। मैंने आपको वार्निंग दी थी कि ये प्लेयर्स आपको नेगेटिव पॉइंट्स दे सकते हैं, ये सेम वार्निंग मैं इस लेग में भी दूंगा। कोई भी डिफेंडर आपको नेगेटिव दे सकता है, बट टैकल इंटरसेप्शन के चांस मिलते हैं। आई वुड से कि दो प्लेयर आर स्टैंड आउट, मिनामी और Linari in terms of tackle interceptions. मेरे को लगता है कि जो कैरोलिन ग्राम हैंसन है वो काफी अच्छी ड्रिबलर है। अगर आपने अगर आप सिंपली जाके हाईलाइट्स देखिए लास्ट मैच की, Caroline Graham Hansen was absolutely superb, but वो बहुत ड्रिबल करती हैं, सो मिनामी को काफी चांस मिल सकते हैं टैकल के, but she was completely outplayed by Caroline Graham Hansen. But अगर आप बात करें इनकी मिडफील्ड में, एक प्लेयर जो स्टैंड आउट है जो पिक करनी चाहिए is Giugliano in terms of tackle interception, in terms of minutes on the field, in terms of overall goal threat, she was very very good. Overall इनका season has been going well. ये one of the promising stars है इस रोमा टीम की। I am pretty sure she will play for a big club very very soon. उसके अलावा कोई स्टैंड आउट ऑप्शन नहीं है। सर्टी रूनी ने काफी डिसअपॉइंट किया था, आल्वेज ने काफी बिग चांसेस मिस किए थे मुझे याद है। Gregi was also very very okay, कोई बहुत इंप्रेसिव परफॉर्मेंस नहीं था। अगर मे बी आपको काउंटर अटैक पे अटैकिंग थ्रेट चाहिए then maybe Alves is the one to go for.
फ्रंट में अगर बात करें, अगर आप ओवरऑल स्कोर देखेंगे जिया सिंटी का आपको लो दिखेगा, बट उन्होंने बहुत चांसेस मिस करी थी। इतनी अच्छी चांसेस थी रोमा के पास because Barcelona are a team जिनको बहुत ज्यादा ट्रांजिशंस में स्ट्रगल करती हैं। ट्रांजिशंस मतलब होते हैं जब बार्सिलोना का टर्नओवर होता है पोजीशन का, जब ऑपोजिशन को बॉल मिलती है तो काउंटर अटैक पे, ट्रांजिशन पे दे आर अ टीम जो नॉर्मली गोल खाती है। जिया सिंटी के पास एक दो बहुत अच्छी चांसेस थे to score a goal, but she could not convert. So अगर लेट्स से इस मैच में वो कन्वर्ट कर पाती हैं, काफी अच्छा चीकी पंट हो सकता है। उनके साथ होंगी Emilie Haavi, who was also very very good, left wing पे खेल रही थी mostly. I think she was the one जो मुझे लगता है कि थोड़ा और बेटर क्रिएट कर सकती थी, but I think overall this Roma team played pretty well. आज उनके लिए और डिफिकल्ट होने वाला है। अब चलते हैं, देखते हैं best fantasy combination for this match. हमेशा चैलेंज ये होता है बार्सिलोना के मैचेस में कि कौन सा प्लेयर को कैप्टन करे, कौन से प्लेयर को वाइस कैप्टन करे। कोई भी प्लेयर कभी भी एक्सप्लोड हो सकता है। मैं आई थिंक, uh, अपनी टीम जो मैंने दी है दो बेसिस पे दी है, एक जो ओवरऑल स्टैट्स है और एक जो मैंने लास्ट मैच में अपनी आंखों से देखा था। और मेरे हिसाब से जो बेस्ट प्लेयर थी बार्सिलोना की in the last match was Caroline Graham Hansen, जो मेरी कैप्टन है। उनके 50 प्लस पॉइंट्स थे विदाउट स्कोरिंग अ गोल और गिविंग एन असिस्ट। एक अटैकर के 50 प्लस पॉइंट्स, बिकॉज अगर आप उनके चांसेस क्रिएटेड देखेंगे, अगर आप उनके पासेस कंप्लीटेड देखेंगे, अगर आप उनके शॉट्स ऑन टारगेट देखेंगे, जो भी अटैकिंग मैट्रिक्स होते हैं, शी वाज एब्सोल्युटली सुपर्ब। इसलिए मैंने उनको कैप्टन किया है। ओशोवाला को मैंने पिक किया है, आराम से कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। इतनी चांसेस मिस करी थी, she could have easily scored a hat-trick. आज के मैच में क्या पता कर भी सकती है। One of the most impressive performers left wing पे थी Paralluelo. She is the rising star इस बार्सिलोना टीम की। आप उनको खेलते हुए अगर देखें लास्ट मैच में, आप बिलीव नहीं कर पाएंगे कि ये प्लेयर अभी तक एक टीनेजर है। शी वाज ब्रिलियंट एंड कोई भी बार्सिलोना के जो फ्रंट प्लेयर है उसको ड्रॉप करना इस मैच में इज अ रिस्क। बॉनमाटी को मैंने वाइस कैप्टन किया है। डू नॉट फॉरगेट कि लास्ट के दो महीनों में Bonmati is the main player, is the most important in form player for this Barcelona team. Last match में आई वुड से थोड़ी सी डिसअपॉइंटिंग थी, इस मैच में I am expecting she will once again do very very well. अगर आपको लेट्स से पांच अटैकर चाहिए तो मे बी आप गुइजारो को ले सकते हैं। अगर आपको लेट्स से किसी को ड्रॉप करना है, आई वुड से कि बॉनमाटी एंड कैरोलिन ग्राम हैंसन को रखिएगा। अगर आपको लेट्स से ओशोवाला को ड्रॉप करना है, बहुत बड़ा रिस्क होगा, बट आप कर भी सकते हैं। डिफेंस की बात करें, आई वुड से रोल्फो का इतना डायरेक्ट गोल और असिस्ट थ्रेट है, उसलिए मैं रेकमेंड करूंगा। मापी लियोन, जैसे मैंने आपको बताया था, इज अ सेंटर बैक जो सेट पीसेस लेती है, कॉर्नर्स लेती है। So she is a very rare commodity in football, club football. So I think she is the one जो मैं रेकमेंड करूंगा। लूसी ब्रॉन्ज थोड़े और अटैकिंग एरियाज में ऑपरेट करती हैं, इसलिए मैं उन्हें रेकमेंड करूंगा। अगर आप बात करें रोमा प्लेयर्स की, सीजार सबसे पहले लीजिए because of the goal threat.
मिडफील्ड में definitely Giugliano is the one जिनको मैं रेकमेंड करूंगा, बिकॉज ओवरऑल इनके जो मिनट्स ऑन द फील्ड है, ओवरऑल क्वालिटी ऑफ प्लेयर है, tackle interception numbers are very very good. उसके बाद आई थिंक कोई स्टैंड आउट मिडफील्डर नहीं है। आई वुड से कि ग्रेगी हो गई या आल्वेज हो गई, ये दोनों प्लेयर्स में से एक रेकमेंड करूंगा। आल्वेज का एटलीस्ट थोड़ा गोल थ्रेट है गोइंग फॉरवर्ड। उसके अलावा मैंने पिक किया है मिनामी को। I think she is the one जो कैरोलिन ग्राम हैंसन के वन ऑन वन होंगी, टैकलिंग का पॉइंट्स मिल सकते हैं, but overall once again warning ये है विद दीज रोमा डिफेंडर्स की आपको काफी नेगेटिव पॉइंट्स भी मिल सकते हैं। लिनारी ने फर्स्ट लेग में काफी अच्छा किया था, तो आप उन्हें भी ले सकते हैं मिनामी की जगह in this team. Captaincy vice captaincy, to be honest I would say Rolfo, Oshoala, Caroline Graham Hansen, Paralluelo, Bonmati, किसी में भी आप फ्लक्चुएट कर सकते हैं। आई जस्ट फील कि Caroline Graham Hansen was so good in the first leg, इसलिए मैं उनको थोड़ी सी प्रेफरेंस दूंगा। So this is my preview for Barcelona Women versus AS Roma Women in the Women's Champions League. Hopefully आपको यूजफुल लगा होगा। अगर आपको थोड़ा सा भी यूजफुल लगा, अगर आपको वीडियो देख के लगा कि मेरे को एक परसेंट भी हेल्प मिली है अपनी फैंटेसी टीम बनाने में, then make sure you hit the like button, subscribe करें VUSport को and uh, share it with your friends as well. Thank you so much for watching. Wishing you all the best for this match. Stay safe and I will see you soon. Cheers guys.